प्रगवाल गाओं में श्री गनेश उस्तव की तेयारी हो चुकी है और पूरी ही मार्किर के द्वारा आज यहां पर गनेश उस्तव का पहला दिन है और मैं सब को अपधाय देता हूँ मैं पंद्ल शुभम शर्मा गवाल और विश्व शानती के लिए आज हमने यह अनुस्पान रखा है pembalicapha परगवाल चोक में दुकानदारों दुवारा गनेश चतुरती के मोके पर गनेश जी की मूर्ति स्ताफित कर पूजा अर्चना की गई इस मोके पर गवान गनेश की पूजा में भोग और धुरूपी चड़ाई गई वही आये हुए लोगों ने गनेश महराज की पूजा करने के बाद मनोकामनाय पूरी करने के लिए गनेश महराज के आगे सर जुपा कर रमस्कार किया वही पड़े चुबम शर्मा ने कहा आज हम बगवान गनेश से यही प्रात्मा करेंगे हमारे देश पर कोई संकर ना आए और हमारे देश के जवानों पर सदा अपनी कृपा बनाए रखना इसलिए आज हम बगवान गनेश की पूजा कर रहे हैं प्रशाद है इसको हाथ मं आए सबीच बज्खैंए प्याणाइ स्वाः था वा जैसे मुलियी धी самिती महराजे की जैए नहीं अपाना यह स्वाः झाना यह स्वाः था पुरा साथ पूरा सादल शोड़ना आज प्रगवाल गाओं में श्री गनेश उस्तव की देयारी हो चुकी है और पूरी ही मार्कित के द्वारा आज यहां पर गनेश उस्तव का पहला दिन है और मैं सब को बढ़ाई देता हूँ मैं पंड़शुवम शर्मा प्रगवाल से सब को बढ़ाई देता हूँ और विश्व शान्ती के लिए आज हमने यह अनुस्तान रखा है और अश्वनी मास के भादरपत शुकल पक्ष चतधी के तिन आज यह उस्तव बनाया जा रहा है और युग युग अंतर तक यह उस्तव बनाया जाता था और आज हम भी प्रगवाल बासी पूरी मार्केड विश्व शान्ती के लिए यह उस्तव बना रहे हैं और जब भगवान श्री गनेश जी ने महावारत का निर्मान किया था और उनका शरीर बहुत ही तपने लगा था और तब उनको उठा कर सागर में बिठाया गया था ताकि उन्हें शीतलता परधान हो सके वही से यह प्रमप्रा चलती आ रही है जैसे कि आज प्रगवाल के जितने विगाओं हैं वो सब यहां पर अमंत्रित हैं और चतुर्दी के दिन जहां पूजा प्रमभ होगी और इनका भी सरजन अनंत चोद्या को होगा और मैं सब को यह वधाई देता हूँ कि आज हमारे इस कारेकरम का मेर लक्ष है कि विश्व शान्ती हेदवे और विश्व कल्यान के लिए और जो हमारे बाडरों पर साइना के जवान संहीद होते हैं उनकी शान्ती के लिए ये कारेकरम रखा गया है वलिगनपती महराहाजी की जै अज़ मारे जाटना की भी ज़िए उनकी प्रड़स्ट्स अर्विस प्रस्ट्ट्स अर्विस को झाटि कर दे जा हमारे टिम जोड़े अ कर दो धारता है सुषिरु शर्मा 788 988 34 394